मीठी रसीली बूंदी जो अक्सर मंदिरों या भंडारे में हमें देखने या खाने को मिलता है, जिसे देखते ही मुँह में पानी आ जाता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ranjana और मेरे चैनल में स्वागत है आपका। आज इसी रसीली Meethi bundi की recipe मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इस recipe के साथ आपकी बूंदी बहुत ही आराम से, बहुत ही ईजिली खिली खिली, बिल्कुल मोती के दानों की तरह बहुत ही टेस्टी बनेगी। आप ये recipe ट्राई करें, घर में आसानी से ये बूंदी बनाएं, इंजॉय करें। बहुत ही सिंपल है इसकी recipe. तो देख सकते हैं आप, घर के जो हमारे टूल्स होते हैं, किचन टूल्स, उससे मैंने बूंदी बनाया है जो बिल्कुल perfect बने हुए हैं और बहुत ही इजी, बिल्कुल 10 मिनट के अंदर आपकी बूंदी बन जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो मैंने यहाँ पे 2 कटोरी बेसन लिया है, लगभग 200 ग्राम बेसन। बेसन को आप किसी स्ट्रेनर से ऐसे छान लीजिए ताकि उसमें की गुठलियाँ जो हो वो निकल जाए। तो यहाँ पे पूरा 2 कटोरी बेसन है। इसे पहले आप एक बड़े बाउल में छान लीजिए बिल्कुल इस तरह से। तो यहाँ पे जो मोटे-मोटे दाने निकलते हैं बेसन में, उसे आप इस तरह से प्रेस करके उसे भी छान लीजिए। बूंदी का पहला प्रोसेस हमें बेसन का घोल तैयार करना है। तो अब ये 2 कटोरी बेसन में हमें कुछ नहीं मिलाना है, हमें इसका गाढ़ा घोल तैयार करना है बूंदी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालिए, जब तक कि ये अच्छा बैटर बनके तैयार ना हो। थोड़ा-थोड़ा करके पानी आप इसमें मिलाते जाइए और किसी विस्कर से आप इस तरह से मिलाते हुए, फेंटते हुए इसे गाढ़े घोल की तरफ मिलाते जाइए। तो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी कि आपका घोल कैसा होना चाहिए, कितना गाढ़ा होना चाहिए। पहले आपको इसे बहुत ही अच्छे से फेंटते हुए घोलना है। मैंने यहाँ पे कोई बेकिंग पाउडर या खाने का सोडा नहीं डाला हुआ है, बस फेंटने की वजह से हमारा बूंदी बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बिल्कुल इस तरह से आपको चाहिए। जैसा हम बनाते हैं पकौड़े, तो पकौड़े के घोल की जैसे इसका होना चाहिए कंसिस्टेंसी। तो अभी आपको थोड़ा सा फेंटने के बाद चेक करना है कि ये तैयार हुआ है कि नहीं। तो आप एक छोटी कटोरी में ले लीजिए पानी, उसमें एक बूंद घोल डाल के देखिए। तो ये देखिए बेसन बिल्कुल फैल जा रहा है। पानी में डालते के साथ बेसन पूरी तरह से बिखर जा रहा है, यानी अभी हमारा घोल रेडी नहीं हुआ है, इसे अभी हमें और फेंटना है। तो हम इसे अभी और 2 मिनट तक फेंटेंगे। बहुत ही अच्छे से आपको फेंटना है। इसी में आप डाल लीजिए 1 चम्मच तेल, रिफाइंड तेल, कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं आप। यहाँ पे आप मिला लीजिए कोई भी कुकिंग रिफाइंड तेल और इसके बाद इसे खूब अच्छे से फेंटिए। जब 2 मिनट आप फेंट लें तो फिर से इसे एक बार चेक कर लें ये घोल हमारा रेडी हुआ है कि नहीं बूंदी बनाने के लिए। तो ये देखिए अब मैंने डाला ना, तो ये बूंदी का शेप बिल्कुल नीचे पानी के बिल्कुल तले में गोल दाना बन के बैठ जाएगा, ये बिखरेगा नहीं। तो यानी हमारा घोल अब फेंट के बिल्कुल रेडी हो चुका है बूंदी बनाने के लिए। तो ये घोल यहाँ पे तैयार है बूंदी बनाने के लिए। इस तरह का बैटर आपको रेडी करना है। ये देखिए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी में आपका बैटर रहना चाहिए, ज़्यादा पतला भी ना हो और इसे ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। अब हम शुगर सिरप बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे 1.5 कटोरी पानी लिया हुआ है। 1.5 कटोरी पानी में 2 कटोरी आपको डालना है चीनी।
तो उसी मेज़रमेंट से आप लेंगे। अगर आप दो कप चीनी ले रहे हैं तो डेढ़ कप पानी लें, क्योंकि हमें यहाँ पे तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस हल्की चिपचिपी चाशनी बनानी है, जैसे गुलाब जामुन की चाशनी होती है। तो दो कटोरी चीनी के लिए डेढ़ कटोरी पानी आप डाल के इसे उबलने के लिए गैस पे चढ़ा लें। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया, इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। थोड़ी देर तक हम इसे पकाएंगे जब तक कि हमें चिपचिपी चाशनी बनके तैयार ना हो जाए। यहाँ पे तार नहीं बनाना है हमें, बस हल्का चिपचिप हाथ होने लगे तो ये चाशनी को तैयार कर लेंगे। दो कटोरी बेसन के साथ मैंने दो कटोरी चीनी लिया है और डेढ़ कटोरी पानी। इसी मेज़रमेंट से आप बनाएं तो सब कुछ बिल्कुल perfect होगा। यहाँ पे चाशनी में मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर और कुछ धागे केसर के डाल दिए हैं। आप चाहे तो फूड कलर डाल सकते हैं, जिससे बूंदी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा, वो ऑप्शनल है। तो ये देखिए, हल्का हल्का चिपचिपा होना शुरू हो गया है चाशनी। तो बस हमें बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है ताकि इसमें तार बनने लगे। तो यहाँ पे ये मैं देख के चेक कर लेती हूँ, तो ये चिपचिपा हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे गैस को बंद कर दूँगी, यानी हमारा चाशनी यहाँ पे तैयार हो गया है। गैस बंद कर दिया और चाशनी को अलग रख लेंगे हम। अब चलिए हम बनाना शुरू करते हैं बूंदी। बूंदी बनाने के लिए किसी फैले हुए पैन में आप तेल चढ़ा लीजिए। यहाँ पे मैं आपको कद्दूकस से बूंदी बनाना सिखाऊंगी और जो घर में एक छेद वाला पलटा होता है, नॉर्मली यूज़ करते हैं जो हम सब्ज़ी बनाने में, इससे भी बहुत अच्छी बूंदी बन जाती है। तो इन दोनों से आप बहुत ही बढ़िया perfect दाना बूंदी का बना सकते हैं। तो तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म होने दीजिए, चेक कर लीजिए पहले, अगर बूंदी यहाँ पे तो डाल के चेक कर लीजिए, अगर ऊपर आ जाए समझ जाइए तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे ये वाला चम्मच, छेद वाला चम्मच से मैंने बूंदी बनाया है। पहले आप देख सकते हैं, बस आराम से इसके ऊपर घोल डालिए और इसे छोड़ दीजिए, आराम सारे बूंदी नीचे आके गिरने लगेंगे। जब बूंदी गिरना बंद हो जाएगा तो टक टक करके आप पैन पे इसे हल्का हल्का प्रेस करिए तो सारे बेसन का बूंदी निकल के नीचे आ जाएगा। बहुत ही सिंपल है। इस तरह से आप पैन के साथ इसे पैन का हैंडल पकड़ लें और फिर इसे टक करें तो सारी बूंदी निकल के नीचे आ जाती है और इसका शेप और इसका साइज़ बहुत ही perfect होता है। तो यहाँ पे देखिए ये बूंदी कितना बढ़िया, बहुत ही आराम से बहुत कम समय में बनके तैयार हो गया है। जब कलर इसका हल्का गोल्डन हो जाए, पिंक हो जाए तो आप इसे निकाल लें। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखें। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया। मैं इसे निकाल लेती हूँ सारे बूंदी को बाहर। आप देख सकते हैं हमारा बूंदी कितना perfect साइज़ है और बिल्कुल गोल मोतियों की तरह ये बूंदी बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से हम बाकी के भी बूंदी बना लेंगे।
तो, तो यहाँ Bundi को देखिए कितना बढ़िया कलर भी है इसका और साइज़ भी इसका बहुत ही अच्छा है, एकदम नॉर्मल साइज़। दोबारा में मैं इसके साथ आपको बना के दिखा रही हूँ, ये कद्दूकस है, इसके साथ भी सेम उसी प्रोसेस में आपको बेसन डालना है। बेसन के साथ ये बस हल्का सा हिलाना है और ये देखिए सारी बूंदी नीचे आके गिर जाएगी। इसके साथ बनाएंगे फिर भी बूंदी बहुत ही अच्छे साइज़ का एकदम गोल बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बूंदी कितना बढ़िया बना है इसके साथ भी। तो आप इस प्रोसेस से भी बूंदी बना सकते हैं। आपको अलग से बूंदी के झारे की ज़रूरत नहीं है, अक्सर मिलता भी नहीं है जल्दी झारा। अगर झारा है आपके पास तो फिर उसी से बना लीजिए, लेकिन अगर आपके पास ये नॉर्मल टूल्स घर में है तो सिर्फ बूंदी बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो बस यहाँ पे भी कलर चेंज हो गया है, ये बूंदी भी बन गई है, तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ बाहर। तो सेम इसी प्रोसेस में मैंने बाकी की सारी बूंदियाँ ऐसे ही बना लेनी है। यहाँ पे बूंदी देख सकते हैं, ये देखिए रेडी है बूंदी यहाँ पे। तो ये देखिए सारी तली हुई बूंदी यहाँ पे मैंने बना लिया है। आपको लग रहा होगा दो कलर में, तो जो बूंदी पहले गिर जाती है उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो इस तरह से बूंदी आपका बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे चाशनी में डालेंगे। तो जो चाशनी हमने पहले से बना के रखा हुआ है, चाशनी भी हल्का गर्म ही रहना चाहिए, उसे अब मिला दीजिए बूंदी में। तो बूंदी सारा मैंने डाल दिया है यहाँ पे और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए चाशनी के अंदर, ताकि सारी बूंदी में चाशनी अच्छे से कोट हो जाए। और इसे अभी आपको ढक के रखना है 10 से 15 मिनट तक। 10 से 15 मिनट के बाद आप इसे चेक करेंगे। तो यहाँ 15 मिनट हो गया, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बूंदी कितना बढ़िया रसीली, बिल्कुल टेस्टी यमी बूंदी बनके तैयार हुआ है। तो हमारा बूंदी बिल्कुल रेडी है सर्व होने के लिए। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही ज़्यादा शानदार ये बूंदी बनेगा। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप घर में ट्राई करिए। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इसे बनाइए, बहुत ही ईज़िली आप बना सकते हैं इसे और आपको इसे खाने के लिए किसी मंदिर या भंडारे का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए बाउल में मैंने इसे सर्व कर दिया है। हमारा परफेक्ट शेप का परफेक्ट मीठा और बहुत ही tasty bundi बिल्कुल रेडी है। मिलती हूँ मैं आपके साथ अपने नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक खाते रहें, खिलाते रहें और स्वस्थ रहें।